ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम आय का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आय का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आय का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, आय का विलोम शब्द व्यय होता है। आय का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। आय का मतलब होता है आमदनी। आप एक साल के अंदर कितना पैसा कमाते हैं वह आपकी वार्षिक आय होती है। तो आय का मतलब आप समझ ही चुके हैं। इसके अलावा वर्तमान में भी तो हम सभी लोगों की आय की कहानी काफ़ी ख़राब हो चुकी है। भारत के अंदर वैसे भी गरीबी बहुत बढ़ चुकी है। दो वक्त की रोटी भी मिल जाए तो यह बड़ी बात होगी। व्यय का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। व्यय का मतलब होता है खर्च करना। जैसे कि आपके पास हज़ार रुपये थे, उनमें से आपने पाँच सौ रुपये की कुछ चीज़ें खरीद ली, तो इसका मतलब यह होता है कि आपने पाँच सौ रुपये को व्यय कर दिया। और खर्च के बारे में तो आप आजकल अच्छी तरह से जानते हैं, आजकल खर्च का हाल बहुत ही अधिक बुरा हो चुका है। आज यदि आप दिन के पाँच सौ रुपये कमाते हैं तो उनकी तुलना में अधिक पैसा खर्च हो रहा है। इस तरह से आय का विलोम शब्द व्यय होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।